जम्मू-कश्मीर के रियासी जिले में शिवखोड़ी गुफा से दर्शन कर लौट रहे तीर्थ यात्रियों की बस पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया है। इस हमले में 10 श्रद्धालुओं की मौत हो गई, जिनमें 3 महिलाएं शामिल हैं और 32 लोग घायल हो गए हैं। गृह मंत्रालय ने इस आतंकी हमले की जांच NIA को सौंप दी है। NIA के एसपी स्तर के अधिकारी और forensic team घटनास्थल पर जांच कर रहे हैं। रविवार शाम को यह घटना हुई। रियासी जिले के पौनी इलाके में आतंकवादियों ने तीर्थयात्रियों की बस को निशाना बनाया। बस शिवखोड़ी गुफा तीर्थ स्थल से कटरा लौट रही थी। हमले के बाद बस गहरी खाई में जा गिरी। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार आतंकियों ने बस पर 25 से 30 गोलियां चलाई और एक आतंकी ने लाल मफलर पहने नकाबपोश होकर अंधाधुंध गोलीबारी की। घायल तीर्थयात्रियों ने बताया कि उन्होंने आतंकियों को बस पर गोलीबारी करते हुए देखा है। बस खाई में गिरने के बाद भी आतंकवादी 20 मिनट तक गोलीबारी करते रहे। एक पीड़ित ने कहा कि ड्राइवर घायल हो गया और बस खाई में जा गिरी। स्थानीय लोग और पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे और पीड़ितों की मदद कर रहे हैं। गृह मंत्रालय ने NIA को जांच सौंपते हुए forensic team के साथ घटना स्थल पर भेजा है। वहीं इस मामले को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि जम्मू-कश्मीर के रियासी जिले में तीर्थ यात्रियों को ले जा रही सब पर हुए आतंकवादी हमले से मैं व्यथित हूँ। ये कायरतापूर्ण के खिलाफ है, अपराध है और इसकी कड़ी शब्दों में मैं निंदा करती हूँ। राष्ट्र पीड़ित परिवारों के साथ खड़ा है। मैं घायल के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना करती हूँ। और केंद्रीय मंत्री Amit Shah ने भी इस हमले की कड़ी निंदा जताई है। Amit Shah ने कहा है कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा, उन्हें कानून का सामना जरूर करना पड़ेगा। वहीं उपराज्यपाल Manoj Sinha ने बताया कि प्रधानमंत्री ने भी स्थिति की निगरानी करने और प्रभावित परिवारों को हर संभव मदद सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। सूत्रों के मुताबिक हमले में शामिल आतंकी राजौरी, पुंछ और रियासी के ऊपरी इलाकों में छिपे हुए हैं। इन्हें पकड़ने के लिए बड़े स्तर पर Search Operation चलाया जा रहा है। रियासी के उपायुक्त विशेष पोल महाजन ने बताया कि मृतकों में 3 महिलाएं शामिल हैं और 4 लोगों के शव घटना स्थल के पास स्थित अस्पताल में हैं। सुरक्षा बल Search Operation में जुटे हुए हैं ताकि इन आतंकवादियों का पता लगाकर उन्हें मार गिराया जा सके। आतंकी हमले में तीर्थयात्रियों की बस बेकाबू होकर गहरी खाई में गिर गई, जिससे बस में सवार 10 लोगों की मौत हो गई और 33 लोग घायल हो गए। इस हादसे में जयपुर के चौमू के 5 लोग भी शामिल हैं, जो अपने परिवार के साथ वैष्णो माता के दर्शन के लिए गए थे। घटना के बाद पवन नाम के एक शख्स से परिजनों की बात हुई। पूर्व विधायक रामलाल शर्मा ने इस मामले में मुख्यमंत्री भजनलाल से फोन पर बात की है और परिजनों को ढांढस बंधाया है। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद प्रशासन तत्काल सक्रिय हो गया है और घायलों को उचित इलाज और सहायता प्रदान करने के लिए आवश्यक कदम उठा रहा है।
प्रशासन ने तेजी से राहत और बचाव कार्य को अंजाम दिया है। कश्मीर में इस आतंकी हमले ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। सरकार और प्रशासन ने स्थिति को नियंत्रण में लाने के लिए तत्परता दिखाई है और प्रभावित परिवारों को हर संभव सहायता का आश्वासन दिया जा रहा है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Darbar News. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।